स्वागत है आपका आज के हमारे एक्सक्लूसिव शो पर। मैं हूं काजल मिश्रा और लेकर आई हूं हमारा खास शो। इस शो में हम आपसे बात करेंगे हिमाचल प्रदेश से जुड़ी खबरों की। इस शो में हम न सिर्फ आपसे खबरों की बात करेंगे बल्कि खबरों से जुड़े तथ्यों को भी बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे। और मेरे साथ रहेंगे मेरे सहयोगी और सीनियर जर्नलिस्ट संजय मल्होत्रा जी। स्वागत है सर आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, सबको नमस्कार।
तो आज की इस चर्चा में हम किन मुद्दों पर बात करेंगे?
हिमाचल की आपने बात की काजल, तो हिमाचल में आज की जो अगर हम खबरें देखें तो उनमें जो सबसे अहम खबर तो ये है कि कैबिनेट की मीटिंग हुई है।
जी। जी। जी बिल्कुल।
हालांकि उस कैबिनेट में क्या हुआ है आ, उसके बारे में हमें जो जानकारियाँ मिल रही हैं वो सोर्सेज से मिल रही हैं, अपुष्ट सूत्रों से मिल रही हैं। अभी तक आधिकारिक तौर पर हमें जानकारियाँ नहीं मिली हैं। तो एक तो मेन खबर हमारे पास ये है। इसके अलावा हम बिजली बोर्ड के कर्मचारियों की हड़ताल थी, उस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। और उसके बाद फिर हम हिमाचल की अगर बात करें तो मौसम की बात भी होती है, और ख़ास तौर पर आजकल का जो मौसम वहाँ चल रहा है उसको देखते हुए मुझे लगता है कि मौसम पर चर्चा करना ज़रूरी है।
जी।
तो सबसे पहले मुझे लगता है कि क्यों ना हम कैबिनेट को लेकर ही बात करें।
जी बिल्कुल सही कहा आपने कि हम आज मंत्रिमंडल की बैठक भी थी, विधानसभा सत्र भी है और विधानसभा चुनाव भी हिमाचल में होने वाले हैं, तो हम कैबिनेट मीटिंग से ही बात करते हैं।
जी।
तो सर क्या लगता है कि आज जो बैठक हुई थी, उस मंत्रिमंडल की जो बैठक हुई थी उसमें किस क्या क्या फैसले लिए गए होंगे?
देखिए, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ये जो साल है ये चुनाव का साल है।
जी।
नवंबर में हिमाचल में विधानसभा के चुनाव होने हैं, तो ऐसे में लगभग हर कैबिनेट मीटिंग जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और ये कैबिनेट मीटिंग इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि विधानसभा का सत्र भी ज़्यादा दूर नहीं है। दस तारीख से विधानसभा का सत्र जो है वो शुरू होने वाला है।
जी।
दस से तेरह तक वो चलेगा। तो सबसे अहम बात तो आज की जो बैठक में रही वो यही थी कि विधानसभा सत्र के दौरान जो सत्तारूढ़ पार्टी है, जो सरकार है, उसकी रणनीति क्या होगी। कई तरह के विधेयक जो है वो लाए जाने हैं, उन विधेयकों को किस तरह से पारित करवाना है, किस तरह से उनके ऊपर बहस होनी है, कौन-कौन से विधेयक पास होने हैं, उनको लेकर जो है वो चर्चा हुई है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण मुद्दा जो विधानसभा आज कैबिनेट के सामने था वो एरियर्स को लेकर था।
जी। जी।
आपको मालूम है कि विधानसभा जो हिमाचल प्रदेश के सरकारी कर्मचारी हैं उन उनको उनका जो बकाया है, उनकी जब सैलरीज बढ़ी थी पिछले, उसके बाद से उनके जो एरियर्स जो है वो लगातार पेंडिंग चले जा रहे हैं, लंबित चले जा रहे हैं।
जी जी। जी। जी।
और ये जो पेंडेंसी है करीब 2016 से चल रही है।
हम्म। जी।
तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है।
जी।
कर्मचारी इसको लेकर लगातार सरकार से मांग भी कर रहे हैं और सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन वगैरह भी होते रहते हैं।
जी।
और इसका इंतज़ार भी है कर्मचारियों का, क्योंकि हर किसी कर्मचारी को एक अच्छा खासा एरियर मिलना है, लेकिन उसके साथ साथ सरकार के ऊपर इसका एक बहुत बड़ा बर्डन है।
जी। जी।
करीब माना जा रहा है कि दस हज़ार करोड़ रुपया जो है सरकार को सिर्फ एरियर्स के लिए खर्चना होगा।
जी। सर, तो जैसा आपने जी।
तो सबसे बड़ी जो समस्या है वो यही है कि इतने बड़े इतनी बड़ी धनराशि की व्यवस्था कैसे की जाए।
जी।
आपको पता है कि हिमाचल प्रदेश कोई बहुत बड़ी स्टेट नहीं है, बहुत बड़े बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाली स्टेट नहीं है, तो पैसा पैसे की दिक्कत रहती है।
हम्म। जी।
हालांकि पिछले दिनों में हिमाचल की जो अर्थव्यवस्था की स्थिति है वो अच्छी हुई है, लेकिन उसको भी देखते हुए ये दस हज़ार करोड़ की रकम एक अच्छी खासी रकम है। आ, लेकिन आ, ये करना भी ज़रूरी होगा क्योंकि अब एक तो इलेक्शन का समय है और उम्मीद करते हैं कि ये आज फैसला इसके ऊपर ले लिया गया है। हालांकि इसके ऊपर आधिकारिक तौर पर मुझे लगता है कि शायद पंद्रह अगस्त को, जो कि स्वतंत्रता दिवस है, क्योंकि उस दिन भी कुछ महत्वपूर्ण घोषणाएं करनी होती हैं, तो शायद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर उस दिन इसको लेकर कोई घोषणा करेंगे। तो ये मुझे लगता है कि एक अहम मुद्दा आज की कैबिनेट की मीटिंग में था।
जी।
इसके अलावा कोरोना दोबारा से प्रदेश में पैर पसार रहा है,
जी।
एकदम से केसेस बढ़े हैं, करीब 150 केसेस सुनने में आ रहा था कि
जी, बिल्कुल। जी, ये भी एक गंभीर विषय है कि कोरोना, सर इसमें ऐसा लगता है कि कोरोना की मतलब तीसरी डोज की सुविधा आने के बावजूद प्रदेश में हर जगह पे तीसरी डोज की भी सुविधा आ चुकी है, लेकिन दिन प्रतिदिन इसके केस बढ़ना ये एक बहुत गंभीर विषय हो गया है। क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए काजल, आ, मुझे लगता है कि केस तो बढ़े हैं और वो इसलिए बढ़ रहे हैं कि अब कोरोना जो है पहले एक पेंडेमिक की स्थिति में था, अब एक एंडेमिक की स्थिति में है। यानी कि अब जिस तरह से बाकी की बीमारियां जो वायरल डिजीज़ेज़ हैं जो लगातार आती रहती हैं, जाती नहीं हैं, जैसे ही मौसम उनका रहता है वो आ जाती है, तो कोरोना भी मुझे लगता है कि शायद कुछ इसी तरह की एक बीमारी बनता जा रहा है।
जी।
गाहे बगाहे इस पर जो है स्पाइक होता है, लेकिन उस पर गनीमत की बात यह है, राहत की बात यह है कि आपने तीसरी डोज़ की बात कही,
जी।
तीसरी डोज़ अब लगभग सभी को दी जा रही है और दी जानी भी चाहिए। और पहली दो डोजेस की वजह से भी जो फैटेलिटी रेट था, जो डेथ रेट था, वो काफ़ी कम रह गया है।
जी।
हॉस्पिटलाइजेशन का रेट भी कम हुआ है। मामले ज़रूर बढ़े हैं जो कि निश्चित तौर पर चिंता का विषय है, लेकिन जिसकी इसकी वजह से जो मौतें हो रही थी या इसकी वजह से जो हॉस्पिटलाइजेशन होती थी और काफ़ी गंभीर स्थिति में मरीज़ पहुंच जाता था, उस तरह की स्थिति से हम बच रहे हैं। तो ये एक अच्छा साइन है मैं समझता हूँ।
जी।
लेकिन फिर भी सरकार को इस तरफ निश्चित तौर पर ध्यान देना होगा।
अभी भी हमें प्रिकॉशंस नहीं छोड़ने होंगे और इन प्रिकॉशंस को जो कि अब आप देख रहे हैं कि इतने जो है उनको सख्ती से लागू नहीं किया जाता, ना चाहे वो मास्क का हो चाहे वो सोशल डिस्टेंसिंग का हो, लेकिन अभी भी हमें जो है इस मामले में कहीं ना कहीं कोताही करने की ज़रूरत नहीं है और थोड़ी सावधानी हमें बरतनी चाहिए।
जी। जी।
तो ये तो बात हुई कैबिनेट की, और अब मैं समझता हूँ हम बात कर लेते हैं स्ट्राइक को लेकर भी।
जी। स्ट्राइक को लेकर के सर, आज शिमला से एक और खबर आई थी सामने कि बिजली बोर्ड के जो कर्मचारी हैं वो आज से शिमला में अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा रहे हैं। उनकी कुछ मांगे थी जिसको लेकर के उनकी प्रबंध के साथ उनकी मांगों को लेकर के उनके मतभेद थे जिसको लेकर के वो आज अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा रहे हैं। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
आ, जी बिल्कुल, कर्मचारियों के साथ काफ़ी इशू रहता है हिमाचल सरकार का और लगातार मांगें जो हैं वो कर्मचारियों की रहती हैं।
जी।
तो यहाँ पर भी कुछ पोस्ट्स को लेकर शायद जो है वो दिक्कतें हैं। आ, कुछ पोस्ट हैं जैसे जूनियर हेल्पर की एक पोस्ट है या जूनियर टीममेट की पोस्ट है, वहाँ से कर्मचारी चाहते हैं कि जूनियर शब्द को हटा दिया जाए और इन इनकी जो इनके जो पद हैं, जो ओहदे हैं, उनको थोड़ा अपग्रेड कर दिया जाए।
जी।
उसके अलावा कुछ उनके भी एरियर्स की दिक्कत रही है, कुछ और वित्तीय जो है फाइनेंशियल जो है एनहांसमेंट्स जो जिनको हम बोलते हैं उसके लिए वो मांग कर रहे हैं।
जी।
और इससे पहले उनका इरादा 18 जुलाई से स्ट्राइक करने का था, लेकिन उसके उससे पहले 8 जुलाई को सरकार के साथ उनकी एक बैठक हुई थी और उस बैठक में सरकार की तरफ से आश्वासन दिया गया था कि जितनी भी मांगे हैं उनको मान लिया जाएगा। लेकिन अब उसके बाद करीब करीब 20-25 दिन का समय बीत चुका है, लेकिन मांगे नहीं मानी गई हैं। तो एक तरह की इम्पेशंस जो है वो नज़र आ रही है कर्मचारियों में और उसी को देखते हुए उन्होंने आज से हड़ताल का ऐलान कर दिया है।
जी।
हालांकि सुनने में ये भी आ रहा है कि एक बार फिर से जो है वो बातचीत होगी और उस बातचीत में क्या निकल कर आता है, अगर उसमें फिर सरकार उन्हें कोई ठोस आश्वासन देती है या कोई एक्शन लेती है तो हो सकता है ये हड़ताल बंद समाप्त भी हो जाएगी। लेकिन फ़िलहाल की जो स्थिति है वो अनिश्चितकालीन हड़ताल है।
जी।
हालांकि इसकी वजह से आ, मुझे लगता है कि जो सेवाएं हैं उनके ऊपर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये स्ट्राइक जो की जा रही है वो सीरीज़ में की जा रही है। पहले एक डिवीज़न कर रहा है, फिर दूसरा डिवीज़न कर रहा है, इस तरह से ये मामला है फ़िलहाल। तो जहाँ तक बिजली की सेवा है उसके ऊपर कोई असर पड़ेगा ऐसा नहीं लग रहा है, लेकिन फिर भी सरकार को ये मसला हल करना चाहिए।
बिल्कुल सर।
जस्ट सर, ऐसा ऐसा कि आप देख रहे हैं इस समय बारिश का भी मौसम चल रहा है, तो थोड़ा उससे भी बात कर लेते हैं। हम अपने दर्शकों को बता देते हैं कि बारिश का कहर भी हिमाचल में बढ़ता जा रहा है और बहुत ज़्यादा जानों की भी नुकसान हो रही है, मतलब जान माल का भी नुकसान हो रहा है और उसके साथ ही प्रशासन को भी हानि पहुंच रही है और बहुत सारे लोगों के की तो जाने जा ही रही है। एक तरफ प्रशासन को, पीडब्ल्यूडी को बहुत सारे करोड़ों का नुकसान हो रहा है। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
अब बिल्कुल इस बार जो मानसून है वो वैसे तो काफ़ी अच्छा है और जितनी बारिश होनी चाहिए लगभग उससे थोड़ी ज़्यादा ही बारिश हो रही है।
जी। जी।
तो ये कुल मिलाकर तो एक अच्छा साइन है देश के लिए, हिमाचल के लिए भी अच्छा साइन है, लेकिन इसके साथ साथ दिक्कतें भी जुड़ी हुई हैं और वो दिक्कतें इसलिए हैं क्योंकि हिमाचल जो है एक वो इकोलॉजिकली फ्रेजाइल स्टेट है। पर्यावरण की दृष्टि से वहाँ पर कई तरह की दिक्कतें रहती हैं, ख़ासतौर पर पहाड़ी इलाके होने की वजह से लैंडस्लाइड्स की और फ्लैश फ्लड्स की दिक्कतें जो हैं वो काफ़ी रहती हैं। और इस बार भी जो आज आंकड़े मुझे देखने का मौका मिला है वो काफ़ी चिंता बढ़ाने वाले हैं। अब तक के इस मानसून के मौसम में 150 लोग हिमाचल में अपनी जान गंवा चुके हैं और करीब पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपए का नुकसान जो है वो सरकार को हुआ है।
जी।
विभिन्न जो उनके प्रोजेक्ट्स को नुकसान पहुंचा है, कहीं एक्सीडेंट्स हुए हैं, मकानों को नुकसान पहुंचा है। करीब पचहत्तर या अस्सी के आसपास तो मकान ही बिल्कुल पूरी तरह से ज़मींदोज़ हो गए हैं, एक तरह एकदम से तबाह हो गए हैं।
जी।
इसके अलावा ऐसे मकानों की संख्या भी हज़ारों में है जिनको आंशिक रूप पर जिनको नुकसान हुआ है। तो कुल मिलाकर स्थिति जो है वो हिमाचल में काफ़ी ख़राब रही है और अभी भी मानसून लगभग जो है उसी तरह से चल रहा है। आने वाले दिनों में भी बारिश को लेकर जो फोरकास्ट है वो यही है कि बारिश लगातार आगे भी आएगी और उसका सबसे बड़ा असर काजल जो पड़ता है वो आवाजाही को लेकर पड़ता है।
जी।
ख़ासतौर पर सड़कें जो हैं लैंडस्लाइड होने की वजह से एक तो अवरुद्ध हो जाती हैं, बंद हो जाती हैं, उनके ऊपर यातायात रुक जाता है और उसके अलावा उनकी मरम्मत पर भी दोबारा से काफ़ी खर्च करना पड़ता है। सड़कें बह भी जाती हैं। ज़्यादातर सड़कें आपको पता है कि बिटुमिन से बनती हैं, तो बारिश की वजह से बिटुमिन जो है जो वो भी वहाँ से उखड़ जाता है, जिसकी वजह से दोबारा से उन सड़कों को, तो काफ़ी सड़कों के ऊपर हिमाचल में काफ़ी काम करना पड़ता है, काफ़ी पैसा वहाँ पर लगाना पड़ता है। और कुछ आंकड़े भी मेरे पास हैं, उनको भी मैं चाहूँगा मैं आपके साथ शेयर कर दूँ।
जैसे कि अब तक की जो हमें जानकारी मिली है उसमें जो लैंडस्लाइड के मामले हैं, करीब 25 लैंड मेजर लैंडस्लाइड्स हिमाचल में पिछले डेढ़ दो महीने के दौरान हुए हैं। बादल फटने के सात मामले आए हैं और इसके अलावा बत्तीस स्थानों पर बाढ़ भी आई है।
जी।
तो इससे आप ये लगा सकते हैं अंदाज़ा कि बारिश की वजह से कितना बारिश का कहर हिमाचल के ऊपर देखने को मिला है और इसकी वजह से लोग बेघर भी हुए हैं। और अभी भी जो अगर हम 24 घंटे की पिछली बात करें तो अभी भी जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से करीब चौंतीस ऐसे ऐसी सड़कें हैं जिनके ऊपर आवाजाही बंद है।
जी।
तो कुल मिलाकर उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में जब बारिश होगी तो ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, कम से कम जो आना जाना है वो चलता रहेगा और कोई मेजर इंसिडेंट या एक्सीडेंट इस दौरान में नहीं होगा।
जी।
और हालांकि अभी करीब एक डेढ़ महीना मानसून का भी और भी बाकी है। कितनी बारिश होनी है इसके बारे में फोरकास्ट हैं और कहा जा रहा है कि अच्छी बारिश होनी है आने वाले दिनों में। उसे देखते हुए जो हिमाचल सरकार को करना चाहिए वो डिज़ास्टर के ऊपर जो है वो उनको ध्यान देना चाहिए। जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट का उनका डिपार्टमेंट है उसको उन्हें चुस्त दुरुस्त करना चाहिए और ताकि कम से कम जान माल का नुकसान हो सके।
जी बिल्कुल सर, बिल्कुल सही कहा आपने कि कम से कम जान माल का नुकसान हो सके। तो आज की खबरों की चर्चा में बस इतना ही। मिलते हैं हम आपसे कल नई खबरों के साथ नए मुद्दों पर चर्चा करने के लिए। तब तक के लिए देखते रहिए N1 Live.